आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, the question is improve the bracketed part of the sentence. हमें सेंटेंस का जो ब्रैकेटेड पार्ट है ना, यानी कि ये वाला पार्ट, इसको इम्प्रूव करना है। तो आइए एक बार सेंटेंस पढ़ते हैं। Admit to the errors of judgment so far is essential for a genuine course correction. देखो जो ये एडमिट लिखा हुआ है ना, एडमिट क्या है? एडमिट वर्ब है। किस फॉर्म में है? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, ठीक है। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म बोल लो और you can say base form बोल लो। बेस फॉर्म के साथ साथ प्लुरल फॉर्म ऑफ वर्ब भी बोल सकते हैं, right. We can also write plural form of verb, basically when it is in first form, that is also admit, ठीक है। एडमिट को हम तीन तरह से कह सकते हैं। ऑप्शन वाइज देखें तो जो ऑप्शन बी में एडमिटी है ना, वो गलत है, वो ऐसा कुछ होता ही नहीं, राइट। एडमिटी इज नथिंग, कुछ नहीं होता है, गलत है। जो ऑप्शन सी में एडमिट्स है ना, एडमिट्स भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, बट वो क्या है, वो सिंगुलर है, ठीक है, सिंगुलर फॉर्म है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और you can say singular form of the verb. देखो अभी ना कोई सब्जेक्ट गिवन है, राइट, बाद के लिए कोई ऑब्जेक्ट भी गिवन नहीं है एज सच। यहाँ पे हमें वर्ब की ज़रूरत नहीं होगी क्योंकि वर्ब को क्या चाहिए होता है, वर्ब को एक सब्जेक्ट चाहिए होता है। चलो ऑब्जेक्ट यू राइट और you doesn't, doesn't matter much, but we need a subject for the specific verb. तो यहाँ पे वर्ब नहीं आनी चाहिए और किसी भी सेंटेंस के स्टार्टिंग में कभी वर्ब नहीं आती जब उसका सब्जेक्ट मेंशन ना हो। यहाँ पे एडमिट का सब्जेक्ट मेंशन नहीं है तो वी विल से जो सी और डी है ये भी गलत हो जाएंगे क्योंकि जो गिवन है दैट इज एडमिट वो भी गलत है, यानी कि ऑप्शन डी भी गलत है। We are left with only one thing, that is option A, admitting. Admitting है क्या? एडमिटिंग एक जीरेंट है। जीरेंट क्या होता है? जब हम वर्ब में आईएनजी लगा देते हैं ना, जैसे एडमिट वर्ब है, ठीक है, किसी भी वर्ब में जब हम आईएनजी लगा देते हैं तो वो जीरेंट बन जाता है। और जीरेंट किसकी तरह काम करता है? जीरेंट नाउन, एडजेक्टिव, एडवर्ब सबकी तरह काम करता है, राइट। अभी ये नाउन की तरह काम करेगा यहाँ पे। So we can say option A is the correct answer of the given question. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।